हमारे साथ इस वक्त सुप्रिया सुले जी हैं। सुप्रिया जी, पहले तो कोर्ट की तरफ से और स्पीकर की तरफ से ये कहा गया कि अब अजित पवार की पार्टी ncp है। अब उनके बयानात में ये सामने आ रहा है कि वो भौजाई और ननद की लड़ाई बारामती से करवाने जा रहे हैं। कैसे देखती हैं इन चीज़ों को?
देखिए, मेरे लिए आ, ये लोकतंत्र है, मेरी लड़ाई विचारों की लड़ाई है, पर्सनल लड़ाई नहीं है। तो मेरे खिलाफ कोई तो लोकसभा लड़ेगा ना।
बट मैम, अगर आप देखती हैं कि आप ही के परिवार से, आप ही के परिवार से कोई लड़ रहा है तो उसको आप पॉलिटिकली कैसे देखेंगी? बारामती एक ऐसी सीट है जो आपके परिवार में पांच दशकों से रही है।
नहीं, मेरे ख्याल से ये आ, फैमिली का क्या सवाल है सर। मेरी एक बहुत बड़ी फैमिली है और फैमिली का इसमें कुछ नहीं, हर एक की प्राइवेसी भी है फैमिली में। और अगर कोई भी एक लोकतंत्र में लड़ना चाहे तो लड़ना ही चाहिए ना, क्योंकि इस देश और इलेक्शन संविधान से चलता है और संविधान में कोई तो खड़ा रहना ही चाहिए ना। तो मेरे ख्याल से कोई भी लड़े, लेकिन मेरी लड़ाई पर्सनल कभी भी नहीं, मैं कभी भी किसी पे भी आरोप प्रत्यारोप आज तक न कहे, करे है न करूंगी। मेरी लड़ाई ये विचारों की लड़ाई है।
आप विचारों की लड़ाई लड़ रही हैं। अजित पवार जी के जो बयान आ रहे हैं उससे लग रहा है कि ये पारिवारिक लड़ाई दिखाई देती है, क्योंकि उन्होंने ये भी कहा कि आपके पास यानी कि जनता के पास इमोशनल होकर यानी कि भावुक होकर कोई आएगा तो आप उनकी बात नहीं सुनिएगा।
ऐसे उन्होंने पिछले हफ्ते कहा था, तो वो मुझे लगता है कि लोकतंत्र में किसी को भी भाषण करने का अधिकार है, वो उनका मत है, जरूर बोल सकते हैं।
और मैम, अब आप सुप्रीम कोर्ट भी जाने वाली हैं, जिस तरीके से ncp के नाम के ऊपर और पार्टी के नाम पे अगर चुनाव चिन्ह के ऊपर, उसकी क्या तैयारी है मैम?
नहीं, हमारे पास अभी ना पार्टी है ना चिन्ह है, लेकिन लड़ रहे हैं, पूरी ताकत से लड़ रहे हैं और मेरे ख्याल से सोमवार को हमें को जरूर न्याय मिलेगा।
क्या आप अजित पवार जी से बात करेंगी बारामती को लेकर? क्या आपको लगता है कि वो अपना हृदय परिवर्तन?
नहीं, वो वहाँ के नहीं नहीं वो वहाँ के मंत्री है, अभी बीजेपी के साथ सत्ता में है। अगर जब जब बारामती के लोगों के लिए कुछ भी होगा तो मैं सबसे बात करती हूँ, मैं देवेंद्र जी से बात करती हूँ, सबसे बात करती हूँ, कौन सी बड़ी बात है।
बिल्कुल, और सुप्रिया जी कह रही हैं कि ये पारिवारिक नहीं विचारों की लड़ाई है और इसीलिए फिलहाल लड़ाई लड़ने के लिए सुप्रिया सुले जी तैयार हैं। अभिषेक भाई के साथ मिलन शर्मा, आज तक।